दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है लोटस आयरवेदा इंडिया में बहुत से लोगों में राद को अक्सर खुजली की समस्या होती है जो कि उनकी नीम में बाधा उत्पन्ण करती है आप अक्सर बच्चो या बड़ों में सोते समय खुजली के कारण नीन तूटना और सही धंग से नसो पाने की समस्या देखते होंगी इसे आमतोर पर एक्जीमा यानि की तवचा सम्मंधी रोक के कारण होता है क्योंकि एक्जीमा के लक्षन अक्सर रात में ज्यादा खराब होते है और नीन में बाथा या देरी उत्पन्न करते है इसके अलावा कुछ लोगों में रात को सोते समय खुजली कई अन्यकारणों से भी होती है जिसकी वज़ा से बैचेनी के कारण नीन आना मुश्किल हो जाता है यह नीन में खलल पैदा करता है तो आईए आज हम अपने विडियो में आपको बताते हैं कि रात में खुजली क्यों होती है और खुजली होने के कारण और उपाय रात में खुजली होने के पीछे कुछ कारण होते है जिससे रात में एक्षीमा के लक्षन भी ज्यादा तर महसूस होते है शाम को बढ़ जाता है जिससे आपकी त्वचा गर्म होती है त्वचा के तापमान में वृध्धी से आप खुजली महसूस कर सकते हैं रात में सोते समय खुजली के कई कारण होते हैं जिसमें एक्जिमा के अलावा कई अन्यकारण है जिसमें द्वचारोक, एक्जीमा, सोराइसिस, बिस्तर में कीट पतंग या मच्छर के काटने से, किड्नी या लीवर की बीमारी से, आयरिन की कमी या एनिमिया से, दात खाज या डाइबिटीज से, दवाओ, खाध्य पदार्थो या ब्यूटी प्रोडक्स के कारण भी आपक कम किया जा सकता है, सोने से पहले मौश्यराइजर का इस्तिमाल करें, रात को सोने से पहले आप एक अल्कोहल मुक्तो मौश्यराइजर या एक मेडिकेटेड क्रीम का इस्तिमाल कर सकते हैं, मेडिकेटेड क्रीम आप डॉक्टर की सला से ले, यह तरीका आपको रात में सोते समय होने वाली खुजली से राहत दिलाने में मदद करीगा रात को खुजली से बचने के लिए आप रात को सोने से पहले गुन-गुने पानी से नहा ले यह तवचा को हाइडरेटेड रखने और संक्रमन को रोकने का काम करता है नहाने के बाद हमेशा तवचा को आप चाहे तो खुजली से बचने के लिए कोलाइडल दलिया, बेकिंग सोडा या सिरका शामिल कर सकते हैं इसके अलावा आप नहाने के पानी में दो कप एपल साइडर विनेगर भी मिला सकते हैं आप सोने से पहले नारियल तेल की मालिश भी कर सकते हैं नारियल तेल में ए कुशिश करें कि मुलायम कपड़े ही पहने और उनी कपड़े खुरदरे कपड़े वचादर से बचें क्योंकि यह तवचा में खुजली पैदा कर सकता है कमरे के तापमान को ठंडा रखें क्योंकि पसीना या अधिक गर्मी वचा को खुजलीदार बना सकती है इसके अलावा एक हुमिडी फायर चालू करें यह आपके सोते समय आपके बेटरूम में हवा में नमी जोड़ देगा तो अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे विडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीशिए और देखते रहें लोटस आयुरवेदा इंडिया